Hello friends, Lattu Arya fashion designer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है आप सभी के लिए। जितने भी स्विंग का काम करते हैं, सिलाई का काम करते हैं, उन सभी के लिए वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है। तो आज क्या करेंगे हम, आज मैं पूरी जो मशीन होती है ना आपके पास ऑर्डिनरी, उसकी पूरी सफाई करने वाले हैं हम। और उसके बाद हम पूरा मतलब मशीन को चला के मैं दिखाऊंगी। मशीन काफ़ी टाइम से पड़ी थी। सबसे पहले हम सेटर यहाँ पे खोल रहे हैं। तो सेटर आपने देख लिया किस तरह से खोलना है। बस एक बात मैं आपको बताना चाहती हूँ, जब भी आप खोलते हो ना तो आपने ध्यान रखना है पार्ट का कि पार्ट कैसे जुड़े हुए हैं, क्योंकि जो भी बिगनर्स हैं उनको पता नहीं चलता कि हम मशीन के सेटर की सफाई किस तरह से करेंगे। और मशीन की जितनी भी समस्या है ना, वो कोई भी समस्या आपको नहीं आएगी अगर आपकी पूरी मशीन अच्छे से क्लीन होगी। तो मैं दिखाऊंगी कितनी गंदी है मेरी मशीन। तो मैंने मशीन का शटर का एक एक पार्ट खोल दिया है। आप वीडियो को बहुत आराम से देख सकते हो, धीरे धीरे आप इसको देख सकते हो, आप बार बार देख सकते हो, क्योंकि मैंने वीडियो की स्पीड थोड़ी सी बढ़ा दी है, अदरवाइज मेरी वीडियो बहुत लंबी बन रही है, तो मैंने स्पीड यहाँ पे थोड़ी सी कर दी है इसकी। तो मैं पूरा पार्ट, मैंने कॉटन का कपड़ा ले लिया है। अब यहाँ पे मैं आपको जोड़ना बता रही हूँ। तो ये देखिए, एक एक पार्ट करके मैंने इसका जोड़ा है ये सेटर का। और बहुतों को बहुत दिक्कत आती है सेटर को साफ करने में, कुछ खोलते ही नहीं है, उनको पता ही नहीं है कि ये भी खोलना पड़ता है या इसकी भी सफाई करनी पड़ती है। तो देखिए मैंने पूरा क्लीन कर लिया। अब इसके बाद मैं इसमें ऑयल दूंगी। तो ऑयल आपने अंदर इसमें इस तरह से डाल देना है। ये देखिए, ये मैंने डाल दिया इसके अंदर। अब ये जो अंदर जहाँ जिसमें हम डब्बी लगाते हैं मशीन की, तो इसको हमने किस तरह से देखिए ऊपर की तरफ से इस तरह से डालना है और फिर इसको चला के देखना, बहुत ही स्मूथली स्मूथली ये चलेगा। तो ये आपने देख लिया, ये हमने खोल दिया मशीन का शटर। अब नीचे भी इसको अच्छे से क्लीन करेंगे। ये पूरा बिल्कुल भी इसमें जैसे धागे होते हैं ना, रोएं वगैरह हो जाते हैं कपड़ों के, और आ, मतलब ये तो मेरी सबको सलाह ये रहेगी कि आप जब भी स्विंग करते हो, मतलब सिलाई करते हो, तो आपको दो तीन बार, दो तीन सूट जैसे आपने स्टिच कर लिया, उसके बाद आपको अपनी मशीन की सफाई ज़रूर करनी चाहिए। उससे आपकी मशीन बहुत की लाइफ बहुत लंबी होती है। मेरी ये मशीन लगभग चौदह साल मुझे इस मशीन को लिए हुए हो गए हैं और अभी तक मेरे को इसको ठीक करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। मेरी मशीन अच्छे से चलती है। और ये काफ़ी टाइम से यूज़ नहीं हुई थी, तो ये पूरा आप देख सकते हो पूरा ख़राब पड़ी हुई थी, इसका टांका ठीक नहीं आ रहा था। अभी मैं चला के भी आपको बताऊँगी, ठीक है। उसके बाद मैंने मशीन का जो हमारे पैर होता है उसको भी निकाल दिया है। और यहाँ से पूरा निकालने में बहुत दिक्कत हो रही थी क्योंकि ये पूरा फिक्स हो गया था, कूड़ा इतना ज़्यादा था, इसमें डस्ट इतना ज़्यादा हो गई थी। तो ये देखिए, ये भी मैंने निकाल दिया है। पूरा आपके पास स्क्रू ड्राइव होना चाहिए। और ये देखिए कितनी गंदगी है इस मशीन में। अब बताओ ये कैसे स्टिचिंग करेगी अच्छे से। अगर इस तरह से हमारी मशीन गंदगी से भरी होगी तो भैया वो स्टिचिंग कैसे करेगी। तो फिर मैंने अच्छे से इसको क्लीन किया। अब देखो ये भी, ये खोलना मैं सब कुछ आपको बता रही हूँ। अब इसकी नीडल भी खोल देंगे तो नीडल खोलने के लिए इस तरह से ऊपर होता है इसमें, बस इसको घुमाओ और ये खुल जाएगी आसानी से। नीडल भी इसकी खोल दो। पूरे तरीके से हमने पूरी मशीन की सफाई करनी है, तो वीडियो को ज़रा भी स्किप मत कीजिएगा। अगर आपके पास भी इस तरह से ऑर्डिनरी मशीन है, कोई भी मशीन है, usha है, singer है या कोई भी ब्रांड की है, जैसे मेरे पास ये सपना की है, क्योंकि उस टाइम बहुत पुरानी थी ये, तो सपना ब्रांड की मुझे नहीं पता, मैंने भी पहली बार नाम सुना था। और किसी के पास और भी होगी तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से क्लीन कर लिया है, मतलब मैंने ना चार पांच बार इसमें बिल्कुल भी कुछ रहने नहीं दिया है पूरा। यहाँ पे आप देख सकते हो। और कॉटन का कपड़ा लेके मैंने इसको अच्छे से क्लीन किया है। उसके बाद हम oiling करना भी सिखाएंगे। पहले हम पूरी मशीन खोलेंगे, आज पूरी मशीन की सफाई करेंगे। उसके बाद मैं इसकी oiling करना भी सिखाऊंगी आपको। तो उसके बाद आगे इसके फेस की बारी, तो फेस पे भी उन्होंने एक स्क्रू दिया होता है यहाँ पे, जिसको हमने स्क्रू ड्राइव से खोलना होता है। तो ये भी मैंने खोल दिया है और इसको अलग कर देना है। अब अंदर से भी आप देखना, अंदर से भी मशीन हमारी गंदी होती है, तो इसको साइड पे कर देना है। और एक बात मैं फिर से आपको बता दूं, जब भी आप मशीन को खोल रहे हो तो आपने ध्यान रखना है कि कौन सा पार्ट कहाँ पे लगा हुआ है। वैसे तो इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, बस मेन जो सेटर का होता है वही खोलने का होता है। बाकी तो इसमें जो ऑर्डिनरी मशीन होगी आपके पास तो बहुत ईजीली आप इस तरह से उसकी सफाई कर सकते हो। तो मैंने पूरा एक बार इसको देखिए चला के देखा है और बहुत आवाज़ कर रही थी ये खड़खड़ की। तो अब हम oiling करेंगे, तो ऑयल पे देखो उन्होंने लिखा भी हुआ है, जितने भी छेद आपको दिख रहे हैं वहाँ पे आपको oiling इसकी करनी है, ठीक है। यहाँ पे भी एक होता है जो आपको अभी मेरे को दिखाई, मतलब कैमरा में कैप्चर नहीं हो पा रहा है, यहाँ पे भी होता है। उससे क्या होता है, ये जो हमारा पीछे वाला घेर है ना, ये जो घूमता है तो स्मूथली घूमता है ये, तो वहाँ पे भी आपने oiling करनी है। तो और नीचे मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे oiling करनी है, इधर oiling करनी है, इधर oiling करनी है, ठीक है। जितने भी आपको दिख रहे हैं छेद वहाँ पे आपने oiling करनी है। तो मेरे मेरे इसमें छेद नहीं था आगे, जो मशीन का oiling मैं कर रही हूँ, तो मैंने बस डायरेक्ट ऐसे लिया था और ऐसे मैं डाल रही थी। सब जगह मैंने इसकी अच्छे से oiling की है। और oiling करने के बाद उसको क्या करेंगे, मशीन को फिर धूप लगने देंगे। पूरा दिन भर आप इसको धूप में रखिए अच्छे से। लेकिन ऑयल, कुछ बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है। मशीन में जब भी आप oiling करते हो, आपकी मशीन बिल्कुल भी गंदी नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी मशीन गंदी होगी तो वो गंदगी फिर वापस से उसी मशीन में बैठेगी और फिर आपकी मशीन जो है कभी भी ठीक नहीं होगी और ज़्यादा मशीन की हालत ख़राब होती जाएगी। तो बस आपने जब मशीन की oiling करनी है तब आपने ध्यान रखना है कि आपने, आपकी जो मशीन है वो अच्छे से साफ़ होनी चाहिए। तो अब है इसको लगाने की बारी, तो फिट करती बार भी आपने ध्यान रखना है। देखिए मैंने जैसे लगाया है वैसे ही आपको भी लगाना है, मतलब आप देख लीजिएगा ध्यान से कि आपकी मशीन किस तरह की है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इसको लगा रही हूँ पेच अच्छे से, और इसके बाद ना तो आपकी मशीन में कोई टांका आएगा ना ही धागा तोड़ेगी, ठीक है। मैं अभी आपको दिखा दूंगी आगे।
और उसके बाद हमने जो पैर मशीन का निकाला था वो भी हमने लगा देना है। एक एक चीज़ मैं आपको लगा के बता रही हूँ यहाँ पे। और इनके जो स्क्रू थे वो भी हमने लगा देनी है और इनको स्क्रू ड्राइव से टाइट कर लेना है अच्छे से, ठीक है। ये देखिए, पता नहीं आपको कैमरा में कितना, मैंने ना धूप में रखी थी ये, बाहर लेंटर पे मैं निकल गई थी तो मैंने धूप में रखी थी मशीन और धूप में ही मैं इसकी सफाई कर रही थी, तो इसलिए मैंने ये वीडियो भी बाहर शूट की है धूप में। तो अगर आपको अच्छे से नहीं दिख रहा होगा तो प्लीज़ आप कंप्रोमाइज़ कर लीजिएगा। मेरे से जितना हो पाया मैंने उतनी वीडियो आपके लिए बनाई है। और उसके बाद है सेटर लगानी। सेटर लगाने में बहुतों को बहुत सारी समस्या आती है, मतलब आपने खोल दिया अब लगाना कैसे, तो मैं, मैं आपको बता देती हूँ। तो इसके अंदर जो देखिए जिस, जिसमें हम डिब्बी डालते हैं उसको आपको करना है राइट साइड को, यहाँ पर आप देख सकते हो उसको आपने राइट साइड को इस तरह से करना है और जो मशीन वाला है उसको घुमा के आपने लेफ्ट साइड को करना है, ठीक है। तो अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगी। इसको आपने अच्छे से जब ये फिट हो जाएगी, फिट बैठ जाती है ये, मतलब मैं अभी आप, आपको नज़दीक से दिखाऊंगी ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये देखिए फिट बैठ गया है, ये मैंने नज़दीक से दिखाने की कोशिश की है। ये देखिए ये हमारी डब्बी है जिसमें डब्बी लगी और मशीन वाला हिस्सा है ये, तो ये बिल्कुल इस तरह से बैठ जाएगा। अब आपने पेच से पेच लगा देने हैं इसके, देखिए अच्छे से पक्का कर लेना है इनको स्क्रू ड्राइव से। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये हम मैंने अच्छे से लगा लिया है। अगर आपको फिर भी दिक्कत आ रही है फिर भी मेरी वीडियो पॉज करके देखिए, एक बार फिर से देखिए वीडियो ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब है नीडल को लगाने की बारी। तो नीडल में एक हिस्सा गोलाई वाला होता है और दूसरा हिस्सा प्लेन होता है। तो जो प्लेन वाला हिस्सा होता है वो हमने लगाना होता है प्लेन वाले हिस्से से, ठीक है। मशीन में भी आपका प्लेन हिस्सा बना होता है, जहाँ पे आपकी नीडल लगती है वहाँ पे भी प्लेन हिस्सा बना होता है। तो मैं थोड़ा सा नज़दीक से आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये देखिए जो प्लेन वाला हिस्सा है वो हमने नीचे की तरफ को रखना है और जो गोल वाला हिस्सा वो आपने ऊपर की तरफ को रखना है, ठीक है। अब इसको आप पक्का कर लीजिए और लगाने से पहले आप उंगली को ऐसे नीचे रखिए, उंगली के बिल्कुल बराबर आपकी सुई आनी चाहिए। पूरा जो घुमा के आपने पूरा सुई ऊपर रखनी है और उसके बाद आपने उंगली इंसर्ट करके देखनी है नीचे, उतनी आपकी नीडल लगनी चाहिए। तो फिर आपकी जो धागा तोड़ने की समस्या भी नहीं आएगी और ना ही टांके की समस्या आएगी। बहुत छोटी छोटी बातें होती है मशीन में जो मैं आपको दिखाऊंगी। यहाँ पे मेरी मशीन अच्छे साफ़ हो गई है। फिर मैंने इसको पूरा दिन भर धूप में रखा है, उसके बाद मैं शाम को ये सिलाई यहाँ पे कर रही हूँ। तो सिलाई करके मैं अभी आपको दिखा दूंगी। इससे पहले मेरी सिलाई बिल्कुल भी ठीक नहीं आ रही थी, मतलब हो ही नहीं रही थी इससे तो स्टिचिंग भाई होती भी कैसे, आपने देख लिया कितना कूड़ा मेरी मशीन के अंदर था। तो यहाँ पे मैं नज़दीक से आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए मेरी जो सिलाई अभी मैंने की है और ये देख सकते हो आप रॉन्ग साइड से। सो I hope आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, दूसरों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।